हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? सो, दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा skin body whitening brightening pack लेकर के आई हूँ जिसका इस्तेमाल करने से इंस्टेंट फर्स्ट एप्लीकेशन में आपको बहुत ही बेहतरीन फ़ायदे मिलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस रेमेडी को बनाना। सो गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है एक क्लीन बोल और उसमें ऐड करना है हाफ ग्लास ऑफ rice, यानी कि चावल। चावल जो कि जापानीज एंड कोरियन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं अपनी स्किन के लिए, क्योंकि ये आपके स्किन के पोर्स को मिनिमाइज करती है, स्किन को ब्राइटनिंग बनाती है, वाइटनिंग बनाती है, स्किन को एक्सफ्लोएट करती है, साथ ही ये आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाती है, एंटी एजिंग की समस्या को दूर करती है। अगर आपको एक्ने की समस्या है अपने चेहरे पे तो उसको भी ये दूर करती है। साथ ही ये आपके स्किन में अगर सन की वजह से डैमेज हो गई है स्किन, बहुत ज़्यादा सन टैनिंग हो गई है, तो उसको भी ये ख़त्म करती है। तो आपको इसे अच्छे से करना है वॉश, क्योंकि इसमें होता है ऊपर से एक पॉलिश किया हुआ होता है और साथ ही दूसरों का हाथ लग करके ये गंदा हो जाता है, इसलिए हमें इसे अच्छे से क्लीन करना है ताकि हमें जो वाइट चावल जो होता है rice वो मिल जाए। तो इसके लिए दो से तीन बार आपको इसे अच्छे से इस तरीके से रब करके वॉश करना है एंड इसके बाद इस पानी को निकाल के अलग कर लेना है चावल से। सो गाइज, अगेन से आपको यहाँ पे फिर से पानी को डालना है क्योंकि हमें चावल को सोक करके रखना है। चावल को सोक करना है ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो आपको तकरीबन एक से दो घंटे इसको छोड़ देना है ढक करके और सोक होने के लिए, ताकि जो चावल है वो बहुत ही अच्छे से फर्म हो जाए। ये चावल जो है वो अच्छे से यहाँ पे सॉफ्ट हो जाए, फूल जाए। तो हम यहाँ पे इसे क्या कर देंगे, कवर कर देंगे एक प्लेट से और इसे ढक करके ऐसे ही रख देंगे। सो गाइस, दो घंटे बाद यहाँ पे कवर को हटाया है और आप देख सकते हैं चावल जो हमारा है वो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे सोक्ड हो चुका है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। इतना सॉफ्ट कि आप इसे अपने हाथों से ही क्रश कर सकते हैं, इसे अच्छे से यहाँ पे तोड़ सकते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, चावल जो है वो बिल्कुल ही सॉफ्ट हो गया है। आपको क्या करना है, इस चावल को इसी पानी के साथ मिक्सी में अच्छे से पीस लेना है, ग्राइंड कर लेना है और उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे पीस लेती हूँ और इस पानी को पूरा ही आपको ऐड करके चावल के साथ पीसना है और एडिशनल में आपको पानी नहीं ऐड करना है। जितना हमने पानी यहाँ पे भिगोया था उतना ही पानी आपको यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे कर लिया है ग्राइंड। अब आपको यहाँ पे स्ट्रेन करना है, इसे छान के अलग निकाल लेना है, यानी कि जो हमारा राइस मिल्क रेडी हुआ है, rice वाटर जो हमारा रेडी हुआ है, उसे आपको यहाँ पे सेपरेट करना है और बाकी जो बचा हुआ पार्ट है उसका हम बनाएंगे यहाँ पे पैक। तो आप चाहें तो एक साथ भी इसे ऐड कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग करने का रीज़न ये है क्योंकि हमें इस सिर्फ और सिर्फ इसका पानी ही यूज़ नहीं करना है। तो बढ़ते हैं किचन की तरफ। सो गाइस, यहाँ पे ले लिया है एक पैन। सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे राइस मिल्क। तो हमने यहाँ पे राइस मिल्क ऐड किया। इसके बाद आपको बैटर ऐड करना है, यानी कि जो हमने ग्राइंड किया हुआ था राइस, उसको यहाँ पे इस पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है, हाई नहीं रखना है, क्योंकि चावल तो हमारा आधा ऑलरेडी हो चुका है सोक करके। तो जैसे ही आप इसमें डालेंगे ना, फ्लेम पे जैसे ये आएगा ये तेज़ी से पकना चालू हो जाएगा। तो बस आपको धीमी आंच ही रखना है और इसे अच्छे से मैश करते जाना है ताकि ये साथ ही साथ यहाँ पे सॉफ्ट होना शुरू कर दे। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसमें अगेन से ऐड करना है मिल्क। तो आपको यहाँ पे अगेन से राइस मिल्क नहीं ऐड करना है, नॉर्मली जो हमारा काउ मिल्क होता है उसे हम ऐड करेंगे। तो तकरीबन आधा ग्लास के करीब मैंने यहाँ पे लिया है काउ मिल्क और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तब तक जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। इस तरीके से मैश करते हुए एकदम बिल्कुल पेस्ट इसका रेडी ना होने लगे और ये थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी में ना हो जाए, तब तक आपको धीमी आंच पे इस तरीके से पकाते जाना है इसको। सो गाइज़, यहाँ पे ये अच्छे से थिक हो गया है। अब आपको यहाँ पे ग्रेट किया हुआ डव सोप ऐड करना है। डव सोप बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज और नॉर्मल नेचुरल होता है, उसमें केमिकल मिक्स नहीं होता है, इसलिए हम इस्तेमाल करते हैं और उसे बच्चों की स्किन में भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है। साथ ही ये आपकी स्किन को ब्राइटर और वाइटन करने के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसे भी आपको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है अगेन से, ताकि सोप और जो चावल मिल्क है, हमारा दूध है, वो अच्छे से यहाँ मिक्स हो जाए। इसके बाद आपको क्या करना है, इसे छोड़ देना है ऐसे ही ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद आपको किसी अनदर बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इससे इस तरीके से मैश करती जा रही हूँ ताकि बिल्कुल ये पेस्ट बन जाए। सो गाइस, वापस से आ जाते हैं, एक अनदर बोल ले लेते हैं और इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे इस पैक को। तो अभी आप देख रहे हैं ये पैक काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया है। तो आपको यहाँ पे अगर लगता है कि पैक बहुत ज़्यादा थिक है तो आप अगेन से थोड़ा सा मिल्क, लेकिन थोड़ा गुनगुना किया हुआ मिल्क, ठंडा नहीं, आपको इसमें ऐड करना है और इसे अगेन से आपको मिक्स कर लेना है। इससे क्या होगा कि जो बैटर है वो काफ़ी जो थिक कंसिस्टेंसी में वैसा नहीं रहेगा, लेकिन ये बाद में भी नॉर्मली ऐसा थिक हो जाता है क्योंकि चावल है और चावल बहुत ज़्यादा सोक कर लेता है चीज़ों को, इसलिए। तो यहाँ पे पूरा मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच badamkatel। तो मैंने यहाँ पे लिया है स्वीट almondoil. चूँकि हम अपनी स्किन में इस्तेमाल करेंगे, अपने बॉडी में इस्तेमाल करेंगे, तो हम यहाँ पे almondoil यूज़ कर रहे हैं। स्वीट almondoil बादाम शीरीन का मैंने यहाँ पे लिया है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे ऑलिव ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है ताकि oil, milk, rice and Dove soap ये चारों चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं और बिल्कुल इसका जो बैलेंस है वो अच्छे से रेडी हो जाए इस तरीके से।
गाइस, मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से फील कर लिया है एक कंटेनर में, आप देख सकते हैं। और आपको इसे अपने पूरे हाथ में, पैर में, चेहरे पे, इवन फुल बॉडी में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। जब भी आप नहाने जा रहे हो उसके पहले आप इसे अपने चेहरे पे, अपने हाथ पैरों में, पूरे शरीर में अप्लाई कीजिए। थोड़ी देर तक मसाज कीजिए। जैसे आप सोप वगैरह लगाते हैं उस टाइम अपने चेहरे पे या हाथ पैरों को आप थोड़ा सा रब करते हैं, तो बिल्कुल उसी तरीके से आपको करना है। एंड नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। इसके बाद आपको सोप तो लगाना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको इंस्टेंट इसका जो स्किन जो सॉफ्ट हो जाएगी, प्लस आपकी स्किन में जो ब्राइटनिंग दिखेगी वो आप खुद ही देख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे अप्लाई करके दिखाती हूँ। सो गाइज, अभी आप देख सकते हैं मेरी जो हाथ की स्किन है, हैंड का जो स्किन है वो आपको थोड़ी सी ड्राई नज़र आ रही होगी और इसका कलर भी आप देख सकते हैं। लेकिन जब मैं इसे अप्लाई करूंगी और उसके बाद वॉश करूंगी, उसके बाद आप देखिएगा मेरे स्किन की जो सॉफ्टनेस है, स्मूथनेस है, वो आपको यहाँ पे साफ नज़र आएगी। प्लस इसका जो कलर है वो भी यहाँ पे ब्राइट होता नज़र आएगा। पहले अच्छे से लगा लेंगे हम इसे। लगाने के बाद आपको इसे क्या करना है, रब करना है, अच्छे से मसाज करनी है इस तरीके से। इंस्टेंट आपको यहाँ पे दिखाई देगी वो ब्राइटनेस जो कि आप पार्लर जाके भी नहीं मिल सकती आपको।
गाइस पाँच से दस मिनट तक अच्छे से रब करने के बाद आपको इसे ड्राई होने के लिए नहीं छोड़ना है, आपको डायरेक्ट इसे पानी से वॉश कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं वॉश करने के बाद। सो गाइस मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं, देखिए गाइस आपके सामने ही इंस्टेंट है, कोई भी फिल्टर नहीं मैंने अप्लाई किया है, बस हैंड को वॉश करके आया है। और अभी भी हाथ जो मेरे हैं यहाँ पे गीला है, आप देख सकते हैं, इसमें पानी आपको साफ नजर आ रहा होगा। तो हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा ड्राई कर लेंगे इस तरीके से। स्किन जो है वो सॉफ्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं पहले जब हम इसे अप्लाई कर रहे थे तो मेरे हैंड की जो स्किन थी वो कितनी ड्राई लग रही थी, सॉफ्टनेस बिल्कुल नहीं थी। और अभी आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्टनेस भी है, साथ में स्किन का जो कलर है वो कितना ज़्यादा इन्हेंस हो गया है। यानी कि पहले थोड़ा सा डल नज़र आ रहा था, थोड़ा ब्लैकनेस नज़र आ रही थी, लेकिन अभी आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ आपको। सो गाइज आपको इसको पूरे बॉडी में, इवन अपने चेहरे पे भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो भी चीज़ें इसमें इस्तेमाल की गई हैं वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल हैं। इसे बना करके आप वन वीक तक के लिए स्टोर कर सकते हैं, लेकिन आपको इसे फ्रिज में ही स्टोर करना होगा बिकॉज गर्मी आ रही है तो इसमें हमने चावल इस्तेमाल किया है तो वो ख़राब हो सकते हैं, उनके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए आप इसे केवल फ्रिज में ही स्टोर करके रखेंगे ओनली वन वीक के लिए। तो जैसे आपका पैक ख़त्म होता है आप अगेन से पैक को बना सकते हैं। और आप देख ही सकते हैं मेरे हाथों में इसने कितना बढ़िया सा ब्राइटनिंग दिया, सॉफ्टनेस दिया। गाइस आज की वीडियो आपके लिए यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।